गाइज आप देख रहे हैं UNIQUE MEDICINE YouTube channel और इस वीडियो में हम बात करेंगे Zuracef tablet के बारे में। दोस्तों Zuracef tablet cefixime dispersible tablet होती हैं, यानी जुरासेफ इसका ब्रांड नेम है जो कंपनी के द्वारा दिया गया है और cefixime इसका जेनरिक नेम है। दोस्तों cefixime साल्ट से इस मेडिसिन को कंपोज किया गया है, यानी ये टैबलेट बनाई गई है। तो ये cefixime Dispersible Tablet होती हैं। डिस्पर्सिबल मतलब घुलनशील, तो इनको नॉर्मल चम्मच में या किसी मेजर कप में डालकर आप जैसे ही पानी डालते हैं तो ये टैबलेट घुल जाती है। दोस्तों इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग तैयार की गई है, 200 mg की इसकी पोटेंसी है, यानी हर एक टैबलेट की जो डोज है वो 200 mg की हो जाती है स्ट्रेंथ। तो गाइस जान लेते हैं इसके क्या-क्या फायदे हैं। दोस्तों इस Zuracef tablet के बहुत सारे फायदे होते हैं। तो ये मेडिसिन बैक्टीरियल इंफेक्शन को ठीक करती है, यानी बैक्टीरिया की वजह से शरीर में जो भी इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने का काम करती है। जैसे कि मान लीजिए अगर किसी को फोड़े फुंसी घाव लग गया है, उसमें इन्फेक्शन हुआ है तो उसको ठीक कर देती है। साथ ही दोस्तों किसी को स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन हुआ है उसको ठीक करने का काम करती है। दोस्तों जब किसी को कोई कट घाव लगता है और उस पर जो स्टिचेस यानी टांके लगते हैं और उन टांकों में जब मवाद पस पड़ जाता है या वो जल्दी क्योर नहीं होते हैं तो उस समय ये काफ़ी अच्छा काम करती है। दोस्तों जब किसी को मिडल ईयर इन्फेक्शन यानी कान का इन्फेक्शन हो जाता है और कान में मवाद पस वगैरह आने की शिकायत रहती है तो डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन उसको ठीक करने के लिए दी जाती है। दोस्तों जब किसी को निमोनिया हो जाता है, लंग्स का इन्फेक्शन हो जाता है या थ्रोट का इन्फेक्शन हो जाता है, टॉन्सिल्स की समस्या आती है तो डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दी जाती है ताकि इन सभी समस्याओं को ठीक किया जा सके। साथ ही दोस्तों जब किसी को यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन, पेशाब से संबंधित जब इन्फेक्शन होता है जिसमें कि यूरेटर का इन्फेक्शन होना, ब्लैडर का इन्फेक्शन होना, तो इस तरह का जो इन्फेक्शन होता है और इस इन्फेक्शन के दौरान रोगी को पेशाब जल के आता है, पेशाब बर्निंग यूरिन की समस्या होती है, पेशाब में पस आने लगता है, स्मेल आने लगती है, ब्लड आने लगता है, तो उस समय भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दी जाती है। साथ ही दोस्तों जब किसी को सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज हो जाता है तो उस समय भी डॉक्टर इसको देते हैं। तो गाइस बैक्टीरियल इंफेक्शन के केस में इस मेडिसिन के बहुत सारे फायदे हैं, बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं जो पेशेंट को मिल जाते हैं। दोस्तों ये दोनों ही तरह के बैक्टीरिया को मारने का काम करती है, यानी ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया को मारकर रोगी को ठीक करती है।
दोस्तों, इस मेडिसिन का काम करने का तरीका ये होता है कि ये शरीर में जो बैक्टीरिया होता है उसकी प्रोटीन सिंथेसिस को रोककर बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोकती है और बैक्टीरिया को किल करने का काम करती है। गाइस, जब बैक्टीरिया मरने लगता है तो रोगी भी फिर ठीक होने लगता है और जब बैक्टीरिया पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं तब रोगी भी पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं और इस तरह से ये मेडिसिन का काम करने का तरीका हो जाता है। गाइस, अगर हम जान लें इसकी डोज, तो डोज हमेशा डॉक्टर की सलाह से होती है और मैं अपने किसी भी वीडियो में self-medication की सलाह नहीं देता हूं दोस्तों, क्योंकि दवाइयों के बहुत सारे नुकसान भी हैं जो आपको हो सकते हैं। तो कभी भी आप मर्जी से डोज ना लें, अपनी मर्जी से दवाई ना खाएं, क्योंकि यहाँ पर इस मेडिसिन पर भी मेंशन है, ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। यहाँ पर एक कॉशन लिखा हुआ है कि ये आपके लिए खतरनाक हो सकता है अगर आप खुद से self-medication करते हैं, यानी अगर आप खुद से इसको मेडिकल स्टोर से खरीद कर खाते हैं तो इससे आपको नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, कभी भी आपको मेडिसिन खुद से नहीं लेनी है। गाइज, अगर हम इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट की बात कर लें, यानी वो कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हैं जो इस मेडिसिन को लेने के बाद पेशेंट में आ सकते हैं, तो गाइज हो सकता है किसी पेशेंट को अगर वो मेडिसिन को लेते हैं तो उनको हेडेक हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, उल्टी मितली की समस्या हो सकती है दोस्तों, और साथ ही साथ उनको अनकंफर्ट फील हो सकता है, यानी उनको बेचैनी और घबराहट बनी रहती है। तो ऐसा कुछ अगर किसी के साथ होता है तो मेडिसिन को ना लें, आगे मेडिसिन को रोक दें और डॉक्टर से मिलें, उनकी सलाह लें। आगे जिस तरह से डॉक्टर बताते हैं उसी तरह से मेडिकेशन करें। तो गाइज, इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना है। प्रेग्नेंट वुमेन और जो माताएं बहनें बच्चों को दूध पिलाती हैं वो इस मेडिसिन को खुद से बिल्कुल भी ना लें। इससे क्या है, प्रेगनेंसी टर्मिनेट हो सकती है और माताएं बहनें जो बच्चों को दूध पिलाती हैं हो सकता है उनके बच्चों को भी कोई साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। तो गाइज, इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना है अगर आप इस तरह की मेडिसिन को यूज़ करते हैं। दोस्तों, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इसका हम कंपोजिशन देखें तो इसके अंदर cefixime 200 mg की मात्रा में है और साथ ही एक्सिपिएंट्स हैं, क्वांटिटी सफिशिएंट। तो इनको मिलाकर इस मेडिसिन को बनाया जाता है। इसको मैन्युफैक्चर किया है East Africa India Overseas Pharma company ने। देहरादून की दोस्तों ये कंपनी है और इस मेडिसिन का जो एमआरपी है वो 10 टैबलेट का एक सौ दो रुपये है। तो गाइज़ ये एक सौ दो रुपये में 10 टैबलेट मिल जाती है। जब भी आप मेडिसिन लेते हैं तो ये एमआरपी, एक्सपायरी डेट वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लिया करें ताकि आपको किसी तरह का नुकसान ना हो। तो गाइज़ ये आपको सारी बातों का ध्यान रखना है अगर आपके डॉक्टर इस तरह की मेडिसिन देते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है, जानकारी कैसी लगी है, आप कमेंट करके बता सकते हैं हमें। और साथ ही अगर आपको कुछ जानकारी लेनी है या आप किसी भी मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। गाइज मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसका एक सूटेबल रिप्लाई दिया जाए। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। इससे पहले कि हम वीडियो ख़त्म करें दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियो समय समय पर मिलते रहें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।